तो कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है जुनागली और मैं हुदक्षिंकोडिया का निवासी तो दोस्तों क्या आपने कभी करीब पुलिस नाम का गाना सुना है अगर नहीं सुना है तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि आपकी जिंदगी सही दिशा में जा रही है और अगर क्यूरियोस हो रहे है तो भी मत सुना क्योंकि वो सुनने लायक चीज नहीं है फिर भी जानकरी के लिए बता दू कि करीब पुलिस एक ऐसा गाना है जो जपान देश में रिलीज हुआ है जिसमें पांच मिनट के अनलिमिटीड बक्चोधी के अलावा और कुछ नहीं है मेरे कई सारे सब्सक्राइबर्स ने बोला कि उस पर रियक्शन वीडियो बनाने का लेकिन जैसे मेरे चैनल की पुलेसी बखलोर सा रियक्शन दिखा के व्यू बढ़ाना नहीं है और यूट्यूब बाबो की पॉलिसी भी तो इतनी स्ट्रीट है कि अपने फ्लैफोम पे भड़े हुए भावी वाले वीडियो तो इनसे रिमूव नहीं होते और अपने वीडियो में छोटा साई क्लिप डाल तो तो क्विक्ली रिमूव हो जाता है तो शुरू करते हैं बीना वीडियो के रियेक्शन वीडियो को और अगर यहां तक सुनने के बाद भी वो गाना सुनने की इच्छा हो रही है तो धिन्चा पूजा के गाना साथ में राकना क्योंकि बाद में दवाई के कामा सकते हैं करी पुलीस वाला काना शुरू होता है एक वहियाद सेंटेंस के साथ जिसमें बोला जाता है कि उनके माता पिता दोनों करी हैं पहली बात यह बोलने वाले तुम किस चीज के उलाद हो मेरे को यू समझ में नहीं आ रहा यह तो कुछ भी नहीं है दिल अपने थाम कर बेथो क्योंकि इनका अलग सा लेडर शुरू हो जाता है अगले लाइन में मैं खुद गा के सुनाता हूं कि अगर करी नहीं खाया तो मैं नंगा होके नाचूंगा यार ये लोग कहां से ऐसी सस्ता नाशा करके आ गए कि लीडिज के नाम पर डीखी लिख दिया इस सौंग की जगे यूट्यूब पर नहीं कूडे दाम पर होनी चाहिए मतलब यार समझो कि अगर हमने दारू नहीं पिया तो क्या साला हम सड़क पे नंगा नाचेंगे मेट्रो में नंगा हगी होकी करेंगे कि मेरा सची में बीजाती की भी एक हद होती है मुझे तो खुल्याम गाली देने से जादा इस तरह के वीडियो जादा हानिकारक लगते हैं बहुत हो गई गाने पर बकवास क्योंकि ऐसे गाने पर मैं एक सेकन और वैस नहीं करना चाहता अब सिधे बात करते हैं रैसिजम की मैं यह नहीं कह रहा कि कोडिया में रैसिजम नहीं है और मैं यह भी नहीं कह रहा कि भारत में रैसिजम नहीं है क्योंकि हर जगर मैंने यह चीज़ नूटिस की है कि जो रैसिजम नाम की चीज है ना मानवजाती का सबसे गंदा स्वाभाव है चाहे अब उसको उठाके मार्स पर पठक तो भी उलोग वहाँ पे ग्रूप बना कर रेसिस्ट करना शुरू करेंगे लेकिन ये जुरूरी नहीं है पताए इस गाने के सबसे गलत बात क्या है इस रेसिस्ट गाने में एक ऐसे जपानी यूट्यूबर ने रोल किया जो हिंदी बोलते हुए अपने भारत के प्रति प्यारत सब को दिखाता था नाम दहीं बोलूँगा क्यूंकि आप सबको पता ही में किसी बात कर रहा हूं और अन्याय तो यह है कि इन लोगों का फर्ज होता है कि इस तरह की चीज को रोको अगर कोई इस तरह का वहियाद वीडियो बना रहा है तो उसको रोकने का उसका फर्ज बनता है लेकिन इस महाशाय ने तो रोकने के बज़ाई सीधे उस कारणे में रोल प्लेई करके अपने विकास को ही रोक दिया, क्या करूँ? इसे बतातूं तो मैं भी उनके वीडियोस देखता था, उनके बात करने को जो तनीज है, बात करने की जो नमरता है, उन दोनों से मुझे भी प्यार हो गया, लेकिन उसके पीछे क्या चुपाई वो तो अब बाहर आ चुका है, तो कहता हूं कि हम मैंसे कोई दूज का दूला लेकिन कम से कम दो दो चेहरे मत रखो यार, अगर खुल्या नफ्राद में फेलाते या फिर बर भर के गालिया देते ना, तो भी इतना कांड नहीं होता जितना की आज यूट्यूब के प्लाइफॉम पे मचा हुआ है, इवन मुझे भी कितने लोग क्या-क्या सुनाते हैं, लेकिन मैं उनके सामने शरीफ बनने की कोशिस नहीं करता, सिधा उल्टा जवाब देता हूँ या यूपी से सीखे होई शब्स का इसकमार करता हूँ, क्योंकि सब के नजरों में अच्छा इंसान बादना मुझे कता ही नहीं पसंद, और अगर व्यूज ही चाहिए, तो कम स अगरी बाद ये कहना चाहता हूँ कि रैसिजम जो है एक वुमेरां की तरह होता है, तो इस साइड से थेकोगे, लेकिन एक दिन वो उच साइड से अपनी साइड वापस आखर आपको मारेगा और पता भी नहीं चलेगा, अब इस एक घटिया वीडियो के वादा से भारत मे रहने वाले मूल भारत के निवासी नोर्टीस्ट के लोगों पर कुछ आनी ना पड़े, ऐसी मेरी दुआ है, पर साइड का मेरा वीडियो यहां समाप्त होता है, मैं वाप आपको सांगा और मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक साद्धान रहिए, सतक रहिए, मैं जुन